Welcome back guys, sale चल रही है और आप में से बहुत सारे लोग RTX 3050 वाले Laptop ढूंढ रहे हो। तो देखो, पहले दो चीज मैं आपको बता देता हूँ। पहली चीज, अगर आपको गेमिंग करनी है Intel वाले Laptop लेना, और अगर आपको एडिटिंग करनी है तो आप Ryzen वाले Laptop लेना। और दूसरी चीज, एडिटिंग के लिए दोस्तों ज्यादा इंपॉर्टेंस सीपीयू को देना। एडिटिंग सीपीयू सेंट्रिक वर्क है, समझ रहे हो? मतलब अगर आप एडिटिंग में ज्यादा हो देन गेमिंग, देन आपको सीपीयू पे ज्यादा इंपॉर्टेंस देने की जरूरत है। तो ये दो मेन बातें थी जो मुझे आपको बतानी थी। बाकी 50,000 के आसपास से लेके 70,000 तक हम देखने वाले हैं सारे अच्छे वाले 3050 Laptops को। एंड मैंने सारे best buying links description box में दिए, TGP भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मेंशन कर दिए Laptop के बगल में। तो वीडियो में मैं यहाँ मेंशन नहीं करूंगा बार बार TGP, आप नीचे जाके चेकआउट कर सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चलो फिर जल्दी से शुरू करते हैं। सबसे पहले 50,000 के आसपास में यहाँ पे आते हैं MSI Thin 15। इसके दो वेरिएंट है, मैंने दोनों के लिंक दे रखे हैं, चेकआउट कर लेना, Ryzen का भी एंड Intel का भी। Ryzen वाले में DDR5 RAM है, वो भी अच्छा है, और Intel वाले में आपको CPU में ज़्यादा पावर मिल जाती है। मतलब CPU का जो परफॉर्मेंस है i5 12450H आठ कोर वाला, इसमें परफॉर्मेंस अच्छी मिलेगी। बाकी सिक्सटीन जीबी की रैम, SSD जो है वो आप अपग्रेड कर सकते हो। RTX 3050 मिल जाता है चार जीबी वाला। ये एक बहुत ही बढ़िया Laptop है भाई 52,990 में, एंड कार्ड डिस्काउंट के बाद ये आपको 48-49,000 में भी मिल सकता है। प्लस मैंने इसको पर्सनली टेस्ट किया, बढ़िया मेरे को गेमिंग मिल गई, मतलब मीडियम टू हाई सेटिंग पे ले देखिए काफी बढ़िया Laptop है। उसके बाद है दोस्तों Acer का Aspire 7 i5 12 450H, again आठ कोर का ही CPU है, सिक्सटीन जीबी की रैम है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की SSD है, दोनों को अपग्रेड कर सकते हो। इसमें भी आपको 3050 मिलता है। ये भी आपकी अच्छी खासी गेमिंग करा देगा। मतलब मैंने कुछ डेटा निकाला है, आप देख सकते हो अपने डिस्प्ले में अभी कि अच्छे खासे FPS निकाल के दे रहा है, और टेम्परेचर भी समहाउ ये मेंटेन करके रख रहा है। अगर आप सेटिंग को मीडियम रखते हो, हाई सेटिंग पे जाओगे, मतलब एक्सट्रीम सेटिंग पे या अल्ट्रा सेटिंग पे या वेरी हाई सेटिंग पे, तो डेफिनेटली जो टेम्परेचर है वो हाई जाएगा। और वैसे भी क्योंकि ये जो Laptop है थिन बॉडी में आता है, तो मैं बोलूंगा मीडियम सेटिंग पे खेलोगे तो आपको ज्यादा दिन तक ये Laptop सर्विस दे पाएगा, ठीक है, वरना गर्म हो जाएगा और फिर जल्दी स्लो होने लगेगा। तो दोस्तों 50,000 में यही दो बेस्ट हैं, एक है MSI का thin, both Ryzen and Intel variant, and फिर है Acer Aspire 7। उसके बाद देखो 55,000 के आसपास में विक्टस भी मिलता है HP का, मैं बोलूंगा उसको इग्नोर मारो। फिर 60,000 के आसपास में अगर आपको एक ऐसा Laptop चाहिए जहां पे आपको थिन बॉडी चाहिए और ठीक ठाक TGP चाहिए जिसमें काम भी सारे हो जाएं, दिखता भी अच्छा हो एंड गेमिंग वगैरह भी कर सके, एडिटिंग तो कर ही देगा ये। तो ये है दोस्तों Asus का 16X। अब ये 12500H के साथ आता है i5 वाला, मतलब 12 कोर का बहुत ही तगड़ा परफॉर्मिंग CPU है ये। 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिल जाता है इसमें, और इसमें आपको 16 इंचेस की full HD plus anti glare IPS level panel मिलती है, which is a great deal. 16 GB की रैम, 512 जीबी की SSD, SSD को आप अपग्रेड कर सकते हो रिप्लेस करके, रैम को भी रिप्लेस करके आप अपग्रेड कर सकते हो, और RTX 3050 मिल जाता है चार जीबी वाला। तो दोस्तों ये वाला Laptop भी मैंने टेस्ट किया एंड भाई एडिटिंग, गेमिंग जो मर्जी करा लो इस लैपटॉप में से, ये आराम से निकाल के दे देगा, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद दोस्तों है एसर का नाइट्रो 5, ये Ryzen 5 7535HS के साथ आता है, जो कि एक छह कोर का सीपीयू है एंड इसमें आपको सिक्सटीन जीबी की D D R five RAM मिल जाती है, फास्ट रैम है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की एस एस डी मिल जाती है और छह जीबी का RTX 3050 मिलता है एंड इसमें मैक्सिमम गेम चल जाएंगे। इसका एक और वेरिएंट है दोस्तों, वो 95 what TGP वाला है, वो महंगा है इससे, लेकिन ये काफी अच्छा है, मतलब पचपन हजार रुपए के आसपास में मिल जाएगा कार्ड डिस्काउंट के बाद। और इस प्राइस ब्रैकेट में ये एच पी विक्टस से बेटर डील है, तो इसको आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। एस एस डी और रैम को आप अपग्रेड भी कर सकते हो अगर चाहो तो। बाकी आप परफॉर्मेंस वगैरह देख सकते हो, आपके डिस्प्ले में दिखाई दे रहा होगा, मैंने इन्फॉर्मेशन निकाली है कि परफॉर्म कैसा करता है, तो परफॉर्मेंस भी तगड़ी है इस लैपटॉप में। उसके बाद दोस्तों साठ हजार के आसपास में आता है Asus का TUF Gaming A15, ये 75 what TGP वाला है, ठीक है, RTX 3050 and इसमें Ryzen 7 मिलता है seven four three five H S। अब दोस्तों ये आठ कोर का सीपीयू है और काफी बढ़िया सीपीयू है, मतलब बहुत ही तगड़ा रहता है अगर आपको एडिटिंग करनी है और गेमिंग थोड़ी कम करनी है, मतलब गेमिंग में भी आराम से गेमिंग करवाएगा, बट एडिटिंग के लिए इसको ऊपर रखना। फिर उसके बाद दोस्तों इसमें आपको 15.6 इंचेस की full HD IPS level anti glare panel मिलती है 144 हर्ट्ज के साथ एंड 3050 मिलता है चार जी वाला, जिसके बारे में मैं बता ही चुका हूँ। तो ये लैपटॉप भी बहुत अच्छा है और इसमें मैंने जितनी भी गेमिंग की, एडिटिंग की, मेरे को कोई दिक्कत नहीं आई। मतलब इसमें आप जी टी ए फाइव खेलो, साइबर पंक खेलो, सारे गेम्स इजीली हैंडल कर लेगा ये, और एडिटिंग आप फोर के लेवल की भी कर सकते हो। फिर दोस्तों sixty two thousand four hundred ninety में आता है लेनोवो का IdeaPad Gaming 3। ये लैपटॉप भी काफी तगड़ा है, सेम सीपीयू मिलता है seven five three five H S Ryzen 5 का, तो मतलब ये छह कोर वाला है, लेकिन इसमें आपको सिक्सटीन जीबी की D D R five RAM मिल जाती है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की एस एस डी मिल जाती है, इसमें जेन फोर की माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस लाइफ टाइम के लिए मिल जाता है और RTX 3050 मिलता है छह जीबी वाला। ये दोस्तों 85 what TGP के साथ आता है, तो ये परफॉर्मेंस बहुत अच्छी निकाल के देगा। इसमें भी आप आराम से गेमिंग करो, एडिटिंग करो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। हाँ, क्योंकि ये जो CPU multi core performance better निकालता है, तो अगेन ये एडिटिंग के लिए स्लाइटली ज्यादा बेटर है, बट ऐसा बिल्कुल भी मतलब नहीं है इसका कि आप गेमिंग नहीं कर पाओगे, सारे गेम्स हैंडल करेगा बड़े आराम से। उसके बाद दोस्तों अगला जो लैपटॉप है वो है लेनोवो का LOQ। मदरबोर्ड इशू के बारे में बहुत लोग बोलते हैं, मैं पहले ही क्लियर कर दूं, वो बहुत बड़ा हवा है, इतना इशू है ही नहीं जितना बड़ा उसे बनाया गया है। तो देखो इसमें आपको I five twelve four fifty H X मिल जाता है, जो कि बहुत ही ज्यादा तगड़ा सीपीयू है दोस्तों, आठ कोर का। यहाँ पे आप देख सकते हो एट कोर्स लिखा हुआ है। ये बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस निकाल के देगा क्योंकि एच एक्स सीरीज है जो सबसे बेस्ट सीरीज होती है, एच एस फिर एच और टॉप पे होती है एच एक्स, और ये मैं हाईली गेमिंग के लिए सजेस्ट करता हूँ। इसमें आपको 144 हर्ट्ज का 300 निट्स वाला full H D I P S panel, 100% S R G B वाला डिस्प्ले मिल जाता है। एडिटिंग भी आराम से कर पाओगे इसमें, गेमिंग भी कर पाओगे, लेकिन गेमिंग के लिए इसको थोड़े ऊपर प्रायोरिटी पे रखना। उसके बाद इसमें जो 3050 मिलता है छह जीबी वाला दोस्तों, ये 95 वॉट TGP के साथ आता है, वन ऑफ द बेस्ट. बाकी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस लाइफ टाइम के लिए मिल जाता है इसमें। एंड ये ओवरऑल ले देके काफी वर्सेटाइल Laptop है, बहुत ही ज्यादा वैल्यू फॉर मनी Laptop है। तो मैं बोलूंगा साठ हजार रुपए में अगर आपको ओवरऑल एक best Laptop चाहिए, बेस्ट परफॉर्मिंग Laptop चाहिए, प्लीज इसको कंसिडर करना। अगर आप थर्टी फिफ्टी ढूंढ रहे हो, ये हैंड्स डाउन दी बेस्ट है। सत्तर हजार के आसपास में एक Laptop आता है एसर का नाइट्रो फाइव। अब ये Ryzen seven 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 three five H S के साथ आता है, जो कि दोस्तों एक बहुत ही तगड़ा आठ कोर का सीपीयू है। एंड ये भी मैं बोलूंगा एडिटिंग के लिए ज्यादा बेटर है देन गेमिंग। और इसमें आपको RTX 3050 मिलता है छह जीबी वाला seventy five watt TGP के साथ, और सिक्सटीन जीबी की D D R five RAM है, five hundred twelve G B की एस एस डी है, दोनों को अपग्रेड कर सकते हो, लॉक में भी कर सकते थे, नाइट्रो फाइव में भी कर सकते हो। हंड्रेड फोर्टी फोर हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले मिलता है, आई पी एस पैनल है, 15.6 इंचेस का full H D anti glare वाला। और दोस्तों इसकी परफॉर्मेंस आप अपने डिस्प्ले पे देख ही सकते हो, सारे गेम्स हैंडल कर लेगा ये, प्लस एडिटिंग वगैरह अगर करना चाहो तो वो भी आराम से हैंडल कर लेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें। फिर है दोस्तों डेल का G fifteen double five three zero. ये एक चीज मैं बता दूं, मुझे बहुत ज्यादा पसंद है क्योंकि परफॉर्मेंस निकाल के देता है। I five thirteen four fifty H X, अब ये एक बहुत ही पावरफुल सीपीयू है दोस्तों, दस कोर का, दस कोर वाला बहुत ही हाई एंड सीपीयू है ये। इसमें भी आपको छह जीबी का RTX 3050 मिल जाता है और इसमें भी टीजीपी हाई है, डिस्क्रिप्शन में देख लेना कितनी टीजीपी है, बट हाई टीजीपी है। एंड सिक्सटीन जीबी की D D R five RAM है, वन टीबी की एस एस डी मिल जाती है। परफॉर्मेंस आप अपने डिस्प्ले पे देख सकते हो, काफी तगड़ी निकाल के देता है। एफपीएस वगैरह चेक कर लो वीडियो को अगर पॉज करके देखना चाहते हो। M S office life time के लिए मिल जाता है, ये भी बहुत ही सही चीज है। ओवरऑल इसका जो टेम्परेचर है थोड़ा सा ज्यादा रहता है, मतलब बहुत ज्यादा नहीं रहता, एंड थोड़े से ज्यादा लेवल टेम्परेचर पे भी ये थ्रॉटल नहीं करता है, तो थ्रॉटलिंग का इशू नहीं है, थोड़ा गर्म होता है, थ्रॉटल नहीं करता, बट मेन चीज है परफॉर्मेंस निकाल के देता है, आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगा। मैंने इसको जितना भी टेस्ट किया देखा, काफी बढ़िया Laptop है ये सत्तर हजार में। उसके बाद दोस्तों आखिर में आता है one of my favourites MSI Katana 17, सबसे बड़ी डिस्प्ले, जिनको बड़ी डिस्प्ले चाहिए गेमिंग के दौरान वो है इसमें। उसके बाद आई सेवन थर्टीन जेन, सत्तर हजार में इससे अच्छा Laptop कॉम्बिनेशन मतलब जीपीयू के साथ सीपीयू के साथ आपको नहीं मिलेगा। ये जो सीपीयू है ना दोस्तों, ये एक दस कोर का बहुत तगड़ा सीपीयू है। उसके बाद इसमें आपको सिक्सटीन जीबी की D D R five RAM मिलती है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की जेन फोर एस एस डी मिलती है। इन दोनों को ही आप अपग्रेड कर सकते हो। हंड्रेड फोर्टी फोर हर्ट्ज का full H D I P S level anti glare panel मिल जाता है एंड उसके साथ साथ छह जीबी का RTX 3050 मिलता है। इसकी भी टीजीपी हायर एंड पे है, मतलब सारे गेम्स मक्खन चला कर देगा। इसका REVIEW मैं जल्दी लेकर आने वाला हूँ, डेडिकेटेड REVIEW। तो यही है बस दोस्तों कुछ Laptop जो थर्टी फिफ्टी के साथ आ रहे हैं और छह जीबी वाले मैंने मैक्सिमम बताए हैं क्योंकि आप थ्री डी ब्लेंडर वगैरह अगर यूज करना चाहते हो तो आपको हेल्प हो जाएगी। आफ्टर इफेक्ट्स के लिए भी आपको हेल्प हो जाएगी क्योंकि आपको छह जीबी का वी रैम ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है अगर आप आफ्टर इफेक्ट्स और थ्री डी या फिर ब्लेंडर वगैरह यूज़ करना चाहते हो। गेमिंग में तो डेफिनेटली हेल्प करेगा ही छह जीबी वाला। ये जो Laptops बताएं इन्हीं में से एक लो, क्योंकि इसमें मैंने टीजीपी और जो वी रैम की मेमोरी है उन दोनों को ही कंसिडर करते हुए लिस्ट बनाई है। इन Laptops को आप कंसिडर कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, until then over and out.